चलो, शुरू करते हैं कोई नहीं, शुरू गुवर की मानर से ना से तू बांद रही पंधर जुड़ गया, सागर भट गया कुंका में भड़ गंपद भड़ गया, सीता मां तो हर्शित कर गया सुन्दो प्राणी राम नाम की महिमा ये सारी रगुपति रागव राम चंद का नाम सदा मंगलकारी स्रीया राम के नाम स्वरण से दन्य हुए दुनिया सारी जान सके तू जान राम का नाम है दुखारी स्री रगुवर की बानर से ना से तू बांद रही से रामा से रगवर की वालर सैना से तो बात रही राम चरण के छूलेने से अंथर भी दिरते पानी में जैसिया राम जै जैसिया राम जीवन का मंत्र यही जैसिया राम जैसिया राम की बच्ता मंत्र यही जहां एकता बही समल तक जहां एकता बही समल तक राम की रक्षा करने पुझो आगर लाज नहीं शीर गुभर की वालर से इना से तो बात रही क्या श्री राम का वास्तव में कोई अस्तित्व है क्या श्री राम एतिहासिक है देवत्व आस्ता दर्शान का है जबकि इतिहास अस्तित्व का प्रमाण है इतिहास को समझने के लिए आधुनिक उपकरणों का प्रयोग विगत एक शताब्दी से होते आ रहा है इस वीडियो में रामायन को वैज्ञानिक दृष्टी से देखने की कोशिश की गई है आईए देखिए क्या श्री राम वास्तव में अतिहासिक थे क्या विशिष्ट तारीक जिनका उलेख रामायन में किया गया है आज के कैलेंडर से मेल खाते है रामायन का भगौलिक वर्नन बिलकुल सही और सटीक है हर वो स्थान जहां श्री राम गय आज एतिहासिक सीमा चिन्ह या मंदिर के रूप में प्रसित है रामायन और महाभारत प्राचीन हिंदी ग्रंत है इनमें अनेक खगोलिय गतिवीधियों का उल्लेक किया गया है उस समय के तारों की स्थिती जब हम आज के प्लैनेटोरियम सौफ्ट्रियर में डालते हैं तब हम उन तारिखों में पहुँचते हैं जब यह संयोग संभव दे श्री राम का जन्मदीन श्री राम नवमी को मनाया जाता है अर्थात श्री राम चैत्र मास के शुकल पक्ष की नवमी तिथी को जन्मे दे रामायन के श्लोकों से हमें ग्रहों और नक्षत्रों की स्थिती का पता लगा सकते हैं जब हम ये डेटा प्लाइनेटोरियम सौफ्ट्वेयर में डालते हैं हमें श्री राम के जन्म की तिथी एवं समय ग्यात होता है जो है दस जन्वरवी 5114 इसा पूर वह सारी तिथियां जो हमें रामायन से मिले हैं आन तेरे ग्रोप से पूरी तरह सिलसले वार है यह काफी हद तक सत्य है कि हमें आज श्री राम के अस्तित्व का कोई ठोस प्रमान धर्दी पर नहीं मिलता है बजह साफ है प्लैनेटोरियम सौफडियर के अनुसार राम लगवग साथ हजार वर्ष पूर्व मौजूद थे तब से लेकर आज तक जाने कितने ही सल्दनक और बंचों ने भारत बर राज किया नई सपहता ने पुरानी सपहताओं के अस्तित्व को छपा दिया गाल दरका यह सपहताओं लुप्ध होती कि और आज इन सपहताओं को खोजबाना काफी मुश्किल है बस एक ही स्थान है जहां हम श्री राम के पुरा तात्विक अवशेशों का विशलेशन कर सकते हैं राम सेतु जो आज चलमग नहों चुका है रामायन में सेतु निर्मान का विस्तृत विवरन है इस विवरन से हम तदकालीन आयोजन, प्रबंधन और सिविल इंजिनियरिंग के प्रयोग का पता लगा सकते हैं राम और उनकी सेना ने सेतु निर्मान से पहले संभवता इस जगा की निरिक्षन की होगी आईए देखें किस हद तक इस निर्मान में सिविल इंजिनियरिंग का प्रयोग किया गया और आणों के अनुसार पत्थरों पर राम नाम लिखा गया था जिसे पत्थर पानी में नहीं डूपते थे बास्तविक्ता कुछ और भी हो सकती है हो सकता है कि पत्थर पानी में डूपते हो पर इतने पत्थर एक साथ समुद्र में डाल देना जिसे चलने लाएक सतह बन जाए संभव है यह भी संभव है कि आज भी हमें यह पत्थरों का ठेर मिल जाए हो सकता है कि समय के साथ यह पत्थर रेद में बदल गया पर अगर हम ध्यान से इस जगा की खुदाई कर हमें निश्चित ही सेतु निर्मान के परतों तक पहुच जाएं कदाचित या पत्थर या लकरी के लट्टे आज कार्बन बन गया हो पर इनका स्तित्व आज भी मौजूद है आज यह सेतु समुद्र के सता से दो मीटर नीचे मौजूद है पर उस समय यह संभावता एक मीटर समुद्र तल से नीचे हो अर्थात सेतु निर्मान के दौरान समुद्र तल आज के सतर से दीन मीटर या नौ फीट नीचे होगा समुद्र विज्ञान के विवरन के अनुसार साथ हजार सालों में समुद्र की सता नौ फीट बढ़ी है कारण है ग्लोबल वार्मिंग से धुरूविय बर्फ का पिखला ओशियनोग्राफी रिपोर्ट का अधियन करके हम इस नतीजे पे पहुँच सकते हैं कि इस सेतु का निर्मान आज से साथ हजार साल पहले हुआ हुआ का okay guys if you like this video please subscribe it on YouTube new sets of episodes will be coming soon and of course if you can access Google map you can visit this place right now I'm sure you will be amazed